नमस्कार। अ स्टेट ऑफ एडुकेशन एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर हर बच्चे को ट्यूटोरियल्स और ट्यूशन्स के अलावा life skills, vocational skills, moral sciences और एथिक्स एंड वैल्यूज़ के बारे में भी बताया जाता है। ये खाली सुनने की बात नहीं है, हम आपको उन पेरेंट्स से मिलवाएंगे जिनके बच्चे यहाँ पर पढ़ ही नहीं रहे, बल्कि उनकी व्यवहारिकता, उनका बिहेवियर, उनका attitude towards life and studies बदल रहा है। और इससे बेहतर और कौन बताएगा कि ख़ुद उनके माँ बाप इस बात की गवाही देते हैं कि बच्चों में चेंज आया है। तो आज हम बात करते हैं मिस्टर एंड मिसेस गुप्ता से, जिनकी डॉटर सौम्या ऑलरेडी ASOE से एजुकेशन ले चुकी है, ट्रेनिंग ले चुकी है और अब बेटा चिराग भी उनके साथ पढ़ रहा है। बात करते हैं पहले मिसेस गुप्ता से। मिसेस गुप्ता नमस्कार। मैम, एक मदर होने के नाते सबसे पहला आपका कंसर्न आपकी डॉटर की एजुकेशन से जो था, उसका ASOE ने उस प्रॉब्लम से आपको कैसे निकाला, हमें बताइए।
मतलब मेरी बेटी ट्वेल्थ में थी, मैंने ट्वेल्थ में बच्चे को भेजा, कई कोचिंग सेंटर में भेजा, मतलब उसका कोई रिज़ल्ट आ ही नहीं रहा था सामने। दिसंबर तक उसके जो भी स्कूल में टेस्ट होते थे twenty five percent, twenty seven percent, मैं बिल्कुल होप खो चुकी थी। फिर एक दिन अचानक सौम्या को किसी फ्रेंड ने ASOE के बारे में बताया, तो मैंने तो कहा डाल ले यहाँ पर, यहाँ पर भी देख ले, <laughs> कोई ज़रूरी नहीं है कि कुछ होगा, क्योंकि इतनी होप खोने के बाद बिल्कुल भी था ही नहीं।
हम्म।
तो फिर इसने वहाँ पर ज्वाइन किया। मैं कार्तिक सर के पास गई, मैंने कार्तिक सर को कहा ये आपके पास है, ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला बच्चा है, आप इसे फिफ्टी परसेंट ला दीजिए, मेरा ट्वेल्थ मतलब इसकी निकाल दीजिए जैसे कैसे, मतलब मैं जो आप कहोगे ना बस मेरी इसकी ट्वेल्थ निकाल दीजिए।
हम्म। हम्म। ओ, हम्म। ओ।
और क्या हुआ, उन्होंने कहा ठीक है आप ऐसे होप मत खोजिए, इसके एटी परसेंट से ऊपर आएंगे।
हम्म।
मैंने कहा ठीक है, सब बोलते हैं, सीरियसली सब बोलते हैं।
हाँ।
मैंने कहा चलो ठीक है हो जाएगा। और उसके बाद मैंने सौम्या में जो चेंजेस देखे, मतलब मैं वर्ड्स ही नहीं है, मैं मतलब आपको कितना बताऊं, बिल्कुल मेरे पास बिल्कुल वर्ड्स नहीं है।
हम्म। ओ।
उसको एक क्वेश्चन जैसे कि एक आंसर होता था, उसका क्वेश्चन जैसा आता था वैसे ही उसका आंसर लिख लेती थी।
हम्म।
लेकिन ASOE में जो सिखाया गया ना, मतलब कि किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ लो वो आंसर दे देता है बच्चा।
क्वेश्चन पूछ लो। वाह।
ये नहीं है कि आपको जो क्वेश्चन है उसका आंसर रटा है, बिल्कुल हर चीज़ को समझाया जाता है।
रटाया नहीं है। हाँ।
आप उसको दस तरीके से क्वेश्चन घुमा कर दे दो। वो मैंने अपनी बेटी में चेंजेस देखे और आज उसके 86% मार्क्स आए ट्वेल्थ में, और आज लेडी अरविंद कॉलेज में, जो कि डीयू का बेस्ट कॉलेज है, उसमें उसका एडमिशन हुआ।
अमेजिंग। वाह,
मतलब मेरे रिलेटिव सब हैरान, मतलब सब, बल्कि वो तो सोचे थे कि तेरे पास बच्चों को भेज देते हैं, ASOE में ही डाल देते हैं अपने बच्चों को, यहाँ तक इतना हो गया, मतलब काफ़ी।
कमाल है। हाँ। <laughs> हाँ, तो जहाँ आपको इतना डाउट था कि शायद ट्वेल्थ भी क्लियर ना हो, she is now studying in Lady Irwin College, ये तो कमाल है।
Lady Irwin कॉलेज में, हाँ जी।
Right, as a father mister Gupta, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि फादर का फोकस ज़्यादातर अर्न करने के लिए और घर चलाने के लिए रहता है, तो बच्चे पर कम ध्यान दे पाते हैं। तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशन थी सौम्या से और आगे Chirag, what do you expect from him, and ASOE ने आपके बच्चों को कैसे हैंडल करा है?
देखिए जी, ऐसा होता है, माता पिता के लिए सबसे बड़ी जमा पूंजी होती है उसके बच्चे, और बच्चों की ज़िंदगी में सबसे अहम भूमिका होती है पढ़ाई की उसकी।
जी।
अब सौम्या वाले केस में जैसे किरण ने बोला कि हम वास्तव में ही होप खो चुके थे और क्या था वो एक सिलेक्टेड पैटर्न पे पढ़ रही थी, वो पढ़ती रहती थी दिन भर, लेकिन उसके नंबर नहीं आ पाते थे।
हम्म।
लेकिन जब सौम्या ने यहाँ पे ज्वाइन किया, एज ए फादर मैं कम टाइम दे पाता हूँ, टूर पे रहता हूँ, बट मैंने भी उसमें एक चेंजेस ये देखे कि उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है काफ़ी, बहुत मतलब उसमें चेंजेस आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कॉन्फिडेंटली बात करती थी, पढ़ाई के जहाँ बचती थी वहाँ उसका पढ़ाई में अगर कार्तिक सर का फ़ोन आ गया, नहीं अभी सब काम छोड़ दो। हम कहते थे कि भाई पार्टी में चलना है, नहीं पापा पार्टी में नहीं जाना, मेरे को कार्तिक सर ने ये दिया है, और वो रात के डेढ़ डेढ़ दो दो बजे तक बैठ के पढ़ाई करती थी।
वाह।
तो ये जो चेंजेस आए बच्चों के अंदर, वो बच्चे के ऊपर तभी चेंजेस आते हैं जब उसका इंटरेस्ट जनरेट होता है पढ़ाई में।
राइट। हम्म। जी जी।
जब तक किसी का इंटरेस्ट जनरेट नहीं होगा ना पढ़ाई में, वो कभी चेंजेस नहीं आ सकते।
राइट।
तो ये जो इंटरेस्ट लेकर आए हैं, यहाँ पर हमें डालने से बेनिफिट हुआ, हमारे बच्चे का इंटरेस्ट क्रिएट हुआ है पढ़ाई में, जो कि शायद हमारा भी कभी नहीं हुआ था।
हम्म। जी।
हम जब पढ़ते थे तो हमको भी ये लगता था यार पढ़ना है बस चलो पढ़ लेते हैं नंबर।
हाँ हाँ।
तो ये जो चीज़ हुई है बड़ी कमाल की हुई है। तो इसके लिए तो मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कार्तिक सर का
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
कि उन्होंने चेंज कर दिया।
हम्म।
अभी मेरा बेटा है, थोड़ा डिस्ट्रैक्ट है, लेकिन उस पर भी उतना ही वो फोकस कर रहे हैं और हमें पूरा विश्वास है कि इस बार वो 95% मार्क्स लेकर आए।
अमेजिंग अमेजिंग।
तो हमारे लिए तो बहुत अच्छा रहा है।
मतलब मैं एक और बात कहना चाहूँगी कि मुझे अलार्म लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी बिल्कुल बच्चों को पढ़ाने के लिए।
अच्छा।
सुबह बच्चों का इतना था कि पढ़ना है तो सौम्या सुबह चार बजे अपने आप में उठ के आती थी तो वो पढ़ रही होती थी।
हम्म।
मतलब इतना ज़्यादा मुझे मतलब उसमें चेंजेस दिखे।
चेंजेस दिखे।
रियल मैं तो सभी लोगों से कहूँगी कि जो भी है मतलब जो जिनको मतलब अपने बच्चों का लग रहा है डर है कि हाँ बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे तो नेचुरली यहाँ एक बार डालकर देखें, सीरियसली बहुत ही अच्छी पढ़ाई है, बहुत ही अच्छी।
हम्म। राइट। एक एक फाइनल क्वेश्चन, स्टडीज़ के अलावा और भी कुछ चेंजेस नज़र आए जैसे बिहेवियर में या अ, ये कि किसी स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट हुआ या शायद ज़्यादा खुल के कॉन्फिडेंसली कॉन्फिडेंटली लाइफ को देखने लग गए बच्चे?
हम्म। नहीं नहीं, चेंजेस तो बहुत आए हैं बच्चों में, मतलब स्टडी तो है ही, मैं कह रही हूँ इंटरेस्ट हर चीज़ में है। यहाँ पर तो और चीज़ें सिखाई जाती है बच्चों को, मतलब हर तरीके से आप जाओगे बच्चे खेलने जाते हैं, बच्चों को मैं तो कहती हूँ पढ़ाई के समय बच्चों को एंजॉय करवाया जाता है।
हम्म। जी।
मैं कह रही हूँ बच्चे भागते हैं, बच्चे भागते हैं जाने के लिए ASOE में।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म,
मतलब जैसे बच्चा कई बार तो बच्चा वो करता है ना कि नहीं, हर चीज़ बिहेवियर में भी चेंज आया है, बच्चे रिस्पेक्ट करना भी सीखते हैं घर में, अब पेरेंट्स की बात सुनते हैं, पहले नहीं सुनते थे, अब सुनने लगे हैं।
वाह। हम्म।
मुझे लगता है वहाँ पर सब कुछ सिखाया जाता है बच्चों को, खाली पढ़ाई नहीं, हर चीज़ सिखाई जाती है, मतलब बच्चा पूरा परफेक्ट बन के आता है।
हम्म। जी। परफेक्ट परफेक्ट तो अ, खासकर उन पेरेंट्स के लिए जहाँ पूरी जॉइंट फैमिली नहीं है, आजकल न्यूक्लियर फैमिलीज़ हैं, I think ASOE एक फैमिली का पार्ट बन गई है और आपके बच्चे उनके बच्चे जैसे हैं अब।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल हाँ, मेरे तो चार पांच बच्चे और होते तो मैं तो वहीं डाल देती seriously.
Right. Wonderful wonderful right हम हमारी तरफ से बेस्ट विशेज़ हैं सौम्य और चिराग के लिए। हम कोशिश करेंगे कि आपकी ये बात हर उस पेरेंट तक पहुंचाएं जिनके बच्चे अभी उतने शायद सक्सेसफुल नहीं हैं।
Thank you thank you
We wish you all the best and thank you so much for talking to us. Thank you.
thank you thank.